September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है guys. Guys, life changes, major life changes, यानी कि आपकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आने वाला है, कौन सी चीज़ें हैं जो बदलने वाली है आपके भाग्य में, आपको क्या मिलने वाला है और आपकी लाइफ की परेशानियां क्या है, इन्हीं चीज़ों पर आज मैं रीडिंग करने वाली हूँ। जी हाँ, डेफिनेटली हम जो है ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानियों से जूझ रहे होते हैं गाइस। किसी को जो है कैरियर को लेकर परेशानी होती है, किसी को फैमिली को लेकर, किसी को दोस्तों को लेकर, किसी को फ्यूचर के बारे में टेंशन होता है, तो किसी को जी हाँ रिलेशनशिप को लेकर प्रॉब्लम होती है। तो आज हम सबसे पहले आपकी परेशानियां देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी परेशानी क्या है और आने वाले दिनों में मेजर लाइफ चेंजेस क्या होने वाला है, यानी कि बदलाव आपकी ज़िंदगी में कौन से आने वाले हैं और कैसे आने वाले हैं। ठीक है, इस पर आज हम रीडिंग करने वाले हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस, ध्यान से देखना, आपको देखना है आपको रीडिंग पूरा लास्ट तक, और कितनी मैच हुई है, कितना रेजोनेट हुआ है। अगर रीडिंग रेजोनेट होती है तो जो आने वाली चीज़ें जो बदलने वाली है आपके भाग्य में, आपकी ज़िंदगी में, वो भी आपसे मैच होगी और वो ब्लेसिंग्स आपको मिलेगी गाइस। ठीक है, तो पाइल पर आज आपको अपना ही नाम का अक्षर सेलेक्ट करना है, क्योंकि हम आपका भाग्य बदलता हुआ देख रहे हैं, आपके लाइफ चेंजेस के बारे में बात कर रहे हैं, तो आपको अपने लिए ही पाइल सेलेक्ट करना है गाइस। तो पाइल नंबर वन में है B K H, P S X, E I J, N U, W और Z. B K H, P S X, E I J, N U, W और जेड, ये है हमारा पाइल नंबर वन। और पाइल नंबर टू में है A F D, M V O, C L G, Q T R और Y. A F D, M V O, C L G, Q T R और वाई। तो दोनों पाइल आपके सामने रखे हुए हैं गाइस। फटाफट से आप अपनी पाइल को कर लीजिए सेलेक्ट और देखते हैं कि कौन सा बदलाव आपकी ज़िंदगी में आ रहा है और कैसे आ रहा है। गाइस आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। पाइल नंबर वन से स्टार्ट करते हैं गाइस। ये है हमारा पाइल नंबर वन। सबसे पहले हम यूनिवर्स की तरफ से ही देखते हैं कैसी है आपकी ज़िंदगी, कैसी है आपकी प्रॉब्लम्स और क्या बदलने वाला है, मेजर लाइफ चेंज क्या होने वाला है आपकी ज़िंदगी में, सबसे बड़ा बदलाव कौन सा आने वाला है।
चलिए गाइज यहाँ से निकालते हैं चार कार्ड्स। वाह, अंडरस्टैंडिंग, ऑर्डिनरीनेस, एक्सपीरियंसिंग यानी कि अनुभव, वाह, द रेबल, वाह। चलिए गाइज ये चार कार्ड्स मैंने निकाले हैं यहाँ आपके लिए। इन चार कार्ड्स के बारे में हम बाद में बात करेंगे, पहले हम टैरोट से कार्ड्स निकाल ले। नंबर एट, थ्री और फोर इम्पोर्टेंट हो सकता है गाइस। नंबर एट, थ्री और फोर। पाइल नंबर वन की किस्मत में क्या बदलने वाला है, उनकी ज़िंदगी में क्या बदलने वाला है, गॉड यूनिवर्स प्लीज़ गाइड कीजिए, क्योंकि इन चार कार्ड्स को देखकर तो ऐसा लगता है कि ज़िंदगी आसान नहीं रही है पाइल नंबर वन की। बहुत धक्के खाए हैं आपने, क्योंकि अनुभव का ही कार्ड ऊपर वाले ने भेज दिया है कि अनुभव ऐसा ऐसा हुआ है, धक्के ऐसे ऐसे खाए हैं। The Empress, <clears throat> Eight of Cups, लो देख लो, Fool, Eight of Swords, Ten of Wands, wow, Chariot, टू ऑफ सोर्ड्स और सॉरी टू ऑफ सोर्ड्स और थ्री ऑफ वैंड्स साथ में आया है गाइस। दो कार्ड्स और निकालेंगे। <clears throat> क्या बदलने वाला है पाइल नंबर वन की जिंदगी में? और इनकी जिंदगी की परेशानी क्या है? Knight of swords, strength, world की एनर्जी बॉटम में रूल कर रही है गाइस पाइल नंबर वन। तो गाइस सबसे पहले आपके बारे में कुछ बातें बताते हैं जो मुझे यहाँ पर आईने की तरह जो है साफ-साफ नजर आ रहा है कि लाइफ की परेशानी क्या है, कौन सी चीज़ें हैं जो आप बदलना चाहते हो पर बदल, बदलाव नहीं आ रहा। आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी बिल्कुल यू नो एक ही डायरेक्शन पर जा रही है, कुछ चेंजेस नहीं है, ज़िंदगी में कुछ अच्छा हो नहीं रहा है ना। तो क्या कुछ बदलेगा आपकी ज़िंदगी में? क्या आपकी ज़िंदगी में जो दर्द का अनुभव अभी आप कर रहे हो, क्या उससे आपको छुटकारा मिलेगा, आपको मुक्ति मिलेगी? क्योंकि इन इस रीडिंग में एक ऐसा शख्स मुझे नज़र आया है, एक, एक ऐसा साधारण सा शख्स, देखिए यहाँ पर ऑर्डिनरीनेस का कार्ड आया है जो ऊपर वाले ने ही आपके बारे में बताया है कि आप जो है ना, ये इंसान जो इस रीडिंग को देख रहा है वो इंसान बहुत साधारण सा है गाइज। इस इंसान की बहुत ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है, इस इंसान की ज़्यादा सपने नहीं है, इस इंसान ने बहुत बड़ा कुछ पाने का ख्वाहिश नहीं रखा है। ये साधारण सा इंसान है जो साधारण तरीके से अपनी ज़िंदगी जीना चाहता है, छोटी-छोटी चीज़ों, चीज़ों में खुशियाँ पाना चाहता है, कभी घमंड नहीं करता, कभी ईगो नहीं करता, कभी एटीट्यूड नहीं दिखाता है ना कि मेरे पास ये है, मेरे पास वो है। दिखावा इस इंसान को पसंद नहीं है। जो पाइल नंबर वन के जो लोग हैं जो इस रीडिंग को देख रहे हैं, इस इंसान को दिखावा बिल्कुल पसंद नहीं है। ये सभी को अपने बराबर मानते हैं, सभी का रिस्पेक्ट करते हैं, सभी को अपने जैसा ही सोचते हैं। और शायद इसी वजह से भी ना गाइज यहाँ पर इस इंसान ने बहुत सारे तीते मीठे जो खट्टे अनुभव है ज़िंदगी में कर लिए हैं, है ना। आपने कभी भी किसी चीज़ का लाइफ में गुमान नहीं किया है, घमंड नहीं किया है, बहुत डाउन टू अर्थ यानी कि ज़मीन से जुड़े हुए इंसान हो आप, लोगों से कनेक्ट हो पाते हो आप, आप लोगों को अपने जैसा ही सोचते हो। और शायद प्रॉब्लम यहीं पर खड़ी हो गई है। मैंने क्या गलत कहा है गाइस? क्योंकि मैंने कुछ नहीं कहा है, यहाँ पर ऊपर वाले ने आपके बारे में कुछ बातें बताई है मुझे, है ना। एक्सपीरियंसिंग का कार्ड आया है और ये बात बता, ये कार्ड हमें आपकी एनर्जीज ये दिखा रही है, ये बता रही है कि ज़िंदगी में शायद सुख आपको बहुत कम मिला है गाइस, क्योंकि जब भी अनुभव का कार्ड आता है तो इसे हम दुख से, दर्द से, तकलीफों से ही हम कनेक्ट कर पाते हैं, है ना। आपको अपनी ज़िंदगी में सुखद पल, अच्छे पल आपको मिले नहीं हैं गाइस, है ना। हर जगह पर जो है आपने अपनी तकलीफों का अकेले सामना किया है, आपका साथ देने वाला कोई नहीं है, है ना। तो किस बात का अनुभव कर लिया है गाइज आपने यहाँ पर, इतना जो अनुभवी आपको ऊपर वाला कह रहे हैं, है ना, तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा लाइफ में अच्छे पल तो आपको मिले हैं ऐसा मुझे लगता नहीं है, है ना। तकलीफ से गुजरे हो आप, दर्द से गुजरे हो आप, और दर्द और तकलीफ का ही अनुभव आपको यहाँ पर करते हुए मैं देख पा रही हूँ गाइज। अब देखिए रिबल का कार्ड आया है। अब ये कार्ड तो सीधा सीधा जाकर मैं फूल के कार्ड से कनेक्ट कर पा रही हूँ, है ना। फूल का कार्ड और जो रिबल का कार्ड है ये दोनों ही ये बताता है कि आपने जिंदगी में विद्रोह बहुत किया है, आप लड़े बहुत हो, अपने हक के लिए आप लड़े हो, अपने सम्मान के लिए आप लड़े हो, है ना। आपने किसी भी चीज़ को पाने के लिए यू नो ऐसे प्लेट पर सजा कर आपको खाना नहीं मिला है, आपने बहुत ज़्यादा हर चीज़ को पाने के लिए आपको विद्रोह करना पड़ा। और आपने, मुझे लगता है कि आपने ज़िंदगी में कुछ ऐसे डिसीजंस लिए हैं, ऐसा फैसला आपने कुछ लिया है ना जो आपके खिलाफ चला गया है गाइज, है ना। आपने कभी अपने बारे में नहीं सोचा, आपने अपनी ज़िंदगी के बारे में नहीं सोचा, अपने फ्यूचर के बारे में नहीं सोचा। कुछ ना कुछ आपने लाइफ में ऐसे कदम उठाए हैं, रिस्क आपने लिया है जिसने जो है आपको बहुत बुरा अनुभव दिया है गाइज, ठीक है। और शायद मुझे लगता है कि अब आप अपने इन फैसलों पर पछता भी रहे हो। कई लोग आप ऐसे हो जिनको लगता है कि मैंने बेकार में ये फैसला ले लिया, बेकार में मैंने ऐसे इंसान के लिए या कुछ लोगों के लिए मैंने अपनी ज़िंदगी तक दाव पर लगा दी, मैंने सब कुछ जो है छोड़ दिया इस सिचुएशन के लिए या इस इंसान के लिए, और बदले में मुझे मिला एक बहुत ही खट्टा अनुभव, है ना, कि बहुत ही खट्टा अनुभव जो है आपको करने को मिला। तो आपने रिस्क भी लिया है ज़िंदगी में कुछ चीज़ों को पाने के लिए या किसी के लिए कह सकती हूँ, और जिसके वजह से आप जो है आज मुझे आप में बहुत गुस्सा नज़र आता है गाइस, बहुत नाराज़गी नज़र आती है, है ना। आप जो है किसी के भी साथ खुश नहीं हो पा रहे हो, आपको आप जो है बागी से बन गए हो, ऐसा लगता है कि आप बागी से बन गए हो। आपको ना ऊपर वाले पर भी जो है बहुत ज़्यादा नाराज़गी मुझे आपकी एनर्जीज में नज़र आती है। अब प्रेजेंट सिचुएशन में मैं अगर देखूं तो आपकी ज़िंदगी कैसी है, एक रुकी हुई गाड़ी की तरह, एक रुका हुआ ट्रेन की तरह है जो बरसों से या सालों से या महीनों महीनों से जो है एक जगह पर रुका हुआ है, जो आगे बढ़ने का नाम नहीं ले रहा। एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी भी यहाँ पर आई है। आज आपके रीडिंग में नंबर एट बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि एट के जो है मुझे तीन तीन कार्ड्स नजर आ रहे हैं, ठीक है। आपके ज़िंदगी से या किसी से जुड़ा हुआ हो सकता है नंबर एट। तो ऐसी ही गाड़ी की तरह आप बन गए हो गाइज, जिस पर ना कोई सवारी आ रही है, जो जिसे ना ग्रीन सिग्नल मिल रहा है, जो ना आगे ज़िंदगी में बढ़ पा रहा है, है ना। तो वहीं पर रुकी हुई ज़िंदगी, ठहरी हुई ज़िंदगी, जिसने जो है अपनी ज़िंदगी को कहीं ना कहीं जीना छोड़ दिया है, आगे बढ़ना छोड़ दिया है।
फ्यूचर के बारे में सोचना छोड़ दिया है, कुछ अच्छा करना है, ये करना करना है, वो करना है, सारी चीज़ें आपने जैसा करना करना भी बंद कर दिया है, सोचना भी बंद कर दिया है। बहुत सारी प्रॉब्लम से घिरी हुई आपकी ज़िंदगी मुझे नज़र आ रही है पाइल नंबर वन, ठीक है। एट ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर दिखाता है। अब देखिए यहाँ पर टेन ऑफ वैंड्स का भी कार्ड आया है जो दिखा रहा है कि कुछ चीज़ों का बहुत बोझ लेकर आप जिंदगी जी रहे हो। आपका दिल, दिमाग, आपकी ज़िंदगी, आपका सोचने का ढंग है ना, ये बोझ से भरा हुआ प्रेशर में मुझे नज़र आता है गाइज। बहुत ही ज़्यादा फैमिली ओरिएंटेड इंसान हो आप, फैमिली के बारे में बहुत सोचने वाले इंसान हो आप, फैमिली की कदर करने वाले, फैमिली के लिए कुछ अच्छा करना है, है ना। बोझ हमेशा आपने अपने कंधों पर लिया है, दूसरों का बोझ आप ढोकर चलते हो हमेशा, पर आपकी जो ये मंजिल है कभी आती ही नहीं। आप बढ़ते जाते हो, आप सभी के लिए अच्छा करने की कोशिश करते हो, पर आपका ये जो सफ़र है कभी ख़त्म ही नहीं हो रहा। बहुत ज़्यादा बोझ, दर्द, तकलीफ़ जो है मुझे आपके कंधों पर नज़र आ रही है। तो ये किस चीज़ का बोझ है जिसे आप ढो रहे हो पाइल नंबर वन? ऐसा लगता है कि आपने अपने लिए सोचना छोड़ दिया है, आपने अपने लिए कुछ करना छोड़ दिया है। आप ना एक बोझ के तले दबे हुए हो। आपको लगता है कि आपकी आपके बारे में किसी को नहीं पड़ी, आप <clears throat> आपके बारे में कोई नहीं सोच रहा, आपके बारे में कोई कुछ नहीं कर रहा, और आप जो है बहुत ज़्यादा थक गए हो अपनी ज़िंदगी से। ऐसी एनर्जी जो है आपकी निकल कर आई है। तो एक साधारण से इंसान को ना पता नहीं ऊपर वाले ने ऐसी क्यों सज़ा दी है, है ना, कि आज जो है आप बिल्कुल खुलकर सांस नहीं ले पा रहे, खुलकर ज़िंदगी जी नहीं पा रहे। आज़ादी, देखिए आज़ादी आपकी ज़िंदगी में बिल्कुल है ही नहीं, कुछ करने की आज़ादी नहीं है लाइफ में, अच्छा करने की आज़ादी नहीं, लाइफ में आगे बढ़ने की आज़ादी नहीं। हमेशा जो है आप प्रेशर फील करते हो कि इस चीज़ का प्रेशर है, उस चीज़ का प्रेशर है। तो इन सारी चीज़ों के पीछे की वजह क्या है, क्या है जिसने आपको रोक रखा है? देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट एनर्जी जो आज निकल कर आई है वो है एट ऑफ कप्स की एनर्जी। ये कार्ड, इसे भी जो है मैं फुल की एनर्जी से और एक्सपीरियंस की एनर्जी से जो है मैं रिलेट कर पा रही हूँ, जोड़ पा रही हूँ। ये ये कार्ड बता रहा है कि आपने ज़िंदगी में कुछ ऐसा चीज़ खोया है जिसके लिए आपने बहुत संघर्ष किया है लाइफ में, यानी कि ये प्यार की एनर्जी है। सबसे इम्पोर्टेंट ही यहाँ पर ये नज़र आता है कि जो आज अपने आप को आपने एक दायरे में सीमित कर रखा है ना कि इस दायरे से मुझे बाहर नहीं निकलना है, मुझे जो है मेरी लाइफ में खुशियाँ कभी नहीं आ सकती, मेरी मेरा कर्मा ही ऐसा है, मेरा भाग्य ही ऐसा है, सरेंडर आपने किया है। तो इस इसके वजह से आपको ऐसा लगता है ना कि जिसके लिए मैंने सेक्रीफाइस किया, जिस प्यार को मैंने पाने के लिए अपनी ज़िंदगी तक दाव पर लगा दी, मैंने विद्रोह तक कर लिया, मैंने मैंने सबसे लड़ाई कर ली इस इस इंसान के लिए या इस प्यार के लिए, वो ही आज जो है मेरे साथ नहीं है, है ना। तो बोझ मुझे जो है आपकी ज़िंदगी में प्यार को लेकर ही नज़र आता है और आज आप बिल्कुल सिंगल एनर्जी में मुझे नज़र आते हो गाइज, क्योंकि आप जो है प्यार के लिए तड़पते हुए, प्यार के लिए उदास होते हुए, प्यार की बे-, बेचैनी यहाँ पर होती हुई, मुझे आप प्यार को पाने की ख्वाहिश रखते हुए मुझे बहुत ज़्यादा नज़र, नज़र आ रहे हो गाइज। क्या ये सच है? क्योंकि यहाँ पर यही एनर्जी आपकी इंपॉर्टेंट नज़र आई है।
आपके लाइफ में मैंने लगता है कि मुझे लगता है कि आपके लाइफ में आपने प्यार भी अनुभव किया, प्यार का भी एक्सपीरियंस आपने कर लिया और उस प्यार को आपने खो भी दिया, उस प्यार को आपने गुमा गुमा भी दिया और आज जो है आप अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हो। गाइस टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी भी यहाँ पर आई है। अब ये कार्ड बताता है कि फंसे हुए हो, दो चीज़ों के बीच में जो है फैसला नहीं ले पा रहे हो, मन के अंदर बहुत प्यार है, फीलिंग्स है, इमोशंस है, पर कहीं ना कहीं दो रास्तों पर जो है आप ना चयन नहीं कर, कर पा रहे हो, चुनाव नहीं कर पा रहे हो कि कौन से डायरेक्शन पर जाना है। आपको लगता है कि आपके आंखों पर पट्टियां बांध दी गई है, आपके पैरों पर जो है बेड़ियां डाल दी गई है और आप जो है किसी भी तरफ किसी भी रास्ते को चुनकर जाने का जो है फैसला आप नहीं कर पा रहे हो गाइस। तो ये किस किस तरीके का दुविधा है, या ये कौन सी सिचुएशन है जहाँ पर आप अटक गए हो? क्या ये दिल और दिमाग का मामला है, क्या ये परिवार या प्यार का मामला है, या कैरियर या फिर अपनी लाइफ की समस्याओं से जुड़ा हुआ कुछ मसला है? क्योंकि कुछ ना कुछ तो आपके दिमाग में पक रहा है जिसका फैसला आप ले ही नहीं पा रहे हो। बिल्कुल रुकी हुई ज़िंदगी, स्टक एनर्जी कहती हूँ। जब भी मैं एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आता है मैं सीधा कह देती हूँ कि आपकी ज़िंदगी आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, आप रुके हुए हो गाइज, रुके हुए हुए हो और किसी चीज़ का इंतज़ार करते हुए यहाँ पर नज़र आ रहे हो। तो आने वाले वक्त में ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपकी ज़िंदगी में बदलने वाली है गाइज? एक बात मैं आपको और बता दूं कि अंडरस्टैंडिंग का भी यहाँ पर कार्ड आया है जो बताता है कि बहुत ज़्यादा आपको लोग मिसअंडरस्टैंड करते हैं, आपको गलत ठहराते हैं, आपको कोई समझने की कोशिश नहीं करता है ना। आप, आप सभी के लिए हो सकता है कि आप अच्छा बनने की कोशिश करते हो, आप लोगों की हेल्प करते हो, आप लोगों को प्यार देते हो, प्यार पाना चाहते हो, पर लोग आपको नहीं समझ पाते। यानी कि बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग आपकी ज़िंदगी में चल रही है, गलतफहमियां जो है बहुत ज़्यादा घर कर गई है, गलतफहमियों का शिकार आप हुए हो और लोगों ने जो है आपको हमेशा गलत ठहराया है। यानी कि आपकी पहचान कोई नहीं कर पा रहा कि आप कैसे इंसान हो। भगवान ने आपको बहुत सीधा सा दिल देकर, अच्छा इंसान बनाकर, सीधा साधा जिंदगी देकर आपको भेजा है, पर लोग जो है आपकी कदर नहीं कर पा रहे। जी हाँ, अंडरस्टैंडिंग का मतलब ही यही है कि लोग आपको नहीं समझ पा रहे, आपकी कदर नहीं हो रही, आपकी वैल्यू नहीं हो रही, आपको रिस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा। और इन सारी चीज़ों का जो है दर्द कहीं ना कहीं मुझे आपके एनर्जीज में नज़र आया है पाइल नंबर वन। अब एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो सारा भी सारा प्रॉब्लम आपकी ज़िंदगी में चल रहा है ना, जो भी आपने कड़वा खट्टा जो भी आपने ज़िंदगी में अनुभव किया है, उसके पीछे की मेन वजह देखिए बॉटम ऑफ द डेक में रूल कर रही है वर्ल्ड का कार्ड। ये बता रहा है कि ये सारी चीज़ें एक साइकिल की वजह से हो रही है, आपके भाग्य की वजह से हो रही है। आपकी ज़िंदगी में सिर्फ सुख ही सुख नहीं है, आपकी ज़िंदगी में सुख से ज़्यादा बहुत दर्द है जो आपको मिलना था और आपको मिला है। यानी कि कर्मा यहाँ पर जुड़ा हुआ है। कुछ चीज़ें जो है ख़त्म होनी ही थी, चाहे वो रिश्ता हो, चाहे वो वो सारे अनुभव हो जो आपने पाए हैं, इन सारी चीज़ों को जो है आपको मिलना ही था, आपको हासिल करना ही था, आपको कर्मा फेस करना ही था गाइस। तो साइकिल के वजह से ही ये सारे अनुभव आपको मिले हैं। तो बिल्कुल भी आपको जो है ये नहीं सोचना है कि मेरा मेरा भाग्य अच्छा नहीं है। भाग्य अच्छा है आपका गाइस, पर ये एक वो समय था, वो रॉन्ग समय था, रॉन्ग टाइमिंग था, जिसकी वजह से आपने जो है ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें खो दी है और खोने के बाद जो है आज आप जो है अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ नहीं पा रहे हो। तो क्या हमेशा आपकी ज़िंदगी ऐसे टूटी फूटी हुई, दर्द और तकलीफ़ों का अनुभव करती हुई, गलतफहमियों का शिकार होते हुए, क्या आप हमेशा दूसरों के लिए, दूसरों के लिए रिस्क लेते हुए, दूसरों को लुटाते हुए ही क्या आपकी ज़िंदगी ऐसे ही जीने वाले हो आप, या कुछ अच्छा आपकी लाइफ में आने वाला है, क्या बदलने वाला है आपकी ज़िंदगी में? तो मैं बता दूं गाइस कि आपका भाग्य अभी जैसा था या जैसा चल रहा है वैसा नहीं होने वाला है, क्योंकि आपके भाग्य में ही भाग्य की एनर्जी आ गई है। देखिए गाइस, आपको आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा पल आने वाला है जहां पर आप जो है हर चीज़ से संपन्न होने वाले हो। एम्प्रेस की एनर्जी हमेशा संपन्नता की कार्ड होती है, यानी कि अपने पास बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो आप दूसरों पर लुटाओगे, ठीक है। आप जो है एक बहुत ही भाग्यशाली इंसान हो और आपका सबसे क्या बदलने वाला है, आपका भाग्य ही बदलने वाला है। देखिए एम्प्रेस और वर्ल्ड दोनों को ही अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो दोनों ही चीज़ें यही बता रही है कि कुछ चीज़ें आपने खो दी है, कुछ चीज़ें हैं जो एंड हो चुकी है। अब आने वाला जो समय है, आने वाला जो डिवाइन टाइमिंग है, उसमें जो है आपका भाग्य बदलने वाला है। इंपॉर्टेंट बदलाव ही आपका भाग्य को लेकर है, ठीक है। आपका भाग्य चेंज हो रहा है और ये भाग्य जो है आपको संपन्नता दे रही है, आपको नर्चर कर रही है, आपको जो है फायदे में पहुंचाने वाली है। गाइज आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत होने वाली है आने वाले दिनों में, इसे कोई नहीं बदल सकता। देखिए चैरिट का कार्ड यहाँ पर आया है। अब ये एनर्जी बता रही है कि आप जो है लाइफ में बहुत सक्सेसफुल होने वाले हो। आप पीछे मुड़कर नहीं देखोगे, आपको कोई दबा नहीं सकता। अब तक जो है आपकी एनर्जीज में नजर आया है कि आपके सीधेपन का, आपके भोलेपन का फायदा जो है लोगों ने उठाया है, आपको बहुत सारा तकलीफ दिया है, बहुत दर्द दिया है, आपको लाइफ में आगे बढ़ने से रोका है, आपके ऊपर हमेशा जिम्मेवारियां डाली है, आपसे हमेशा एडवांटेज लिया है लोगों ने। पर एक ऐसा समय आ रहा है, यानी कि आपके भाग्य के बदलते ही गाइज आपकी जो है जिंदगी में एक ऐसा वक्त आएगा जब आप जो है पीछे मुड़कर नहीं देखोगे। आप बहुत बड़े फैसले लेने वाले हो। तकदीर जो है आपको सक्सेस की तरफ आगे बढ़ा रही है। देखिए चैरिट का कार्ड क्या होता है, चैरिट हमेशा सक्सेस को दिखाता है, चैरिट हमेशा लोगों को, लोगों के ऊपर रूल करने की एनर्जी होती है। You know यहाँ पर शेर के ऊपर एक इंसान रूल कर रहा है, शेर को जो है कंट्रोल करके दिखाया जा रहा है कि मैंने शेर को कंट्रोल कर लिया। यानी कि आप खुद सोचो कि आपको वो पावर्स दिए जा रहे हैं, चाहे वो रिलेशनशिप में हो, चाहे वो कैरियर में हो, जहां पर भी आपको लग रहा है ना गाइज कि आपका भाग्य बुरा है, आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा, ऊपर वाला आपका साथ नहीं दे रहा। देखिए अब वो सारी चीजें बदलने वाली है और आपके फेवर में चीजें आती हुई नजर आ रही है, यानी कि चेंजेस यहाँ पर हो रहा है। आप हर जगह पर सक्सेस हासिल करते हुए नजर आए हो, चाहे वो किसी भी फील्ड में क्यों ना हो। अगर आपने रिलेशनशिप को लेकर ये रीडिंग देखी है गाइस, तो रिलेशनशिप में भी आपको वो सारा फैसला मिल रहा है, वो अधिकार मिल रहा है, वो हक मिल रहा है, यानी कि आप रूल कर रहे हो, समझ गए। कैरियर को लेकर अगर आपने देखा है तो कैरियर में भी आपका प्रमोशन हो रहा है, आपको मनचाहा अपना जॉब मिल रहा है, बिजनेस में आप सक्सेसफुल हो रहे हो, हर जगह पर जो है आप बॉस बनकर, यानी कि आप एक बॉस की तरह रूल करते हुए नजर आए हो। और यही दो बदलाव है जो आपकी जिंदगी में आ रहा है। अब देखिए गाइस, यहाँ पर थ्री ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है। अब ये कार्ड बता रहा है कि कुछ चीज़ें ऐसे हैं, ऐसी है आपकी ज़िंदगी में, कुछ सपने ऐसे हैं आपकी ज़िंदगी में जिसे आप पाने के लिए बेकरार हो, जिसे आप पाना चाहते हो पर आप आगे बढ़ नहीं पा रहे हो। आपको बिल्कुल भी ना ये ये दिखाई भी नहीं दे रहा कि कभी मेरा सपना पूरा भी होगा या नहीं, मैं कब तक इंतज़ार करूँ। आपने कुछ चीज़ों को पाने के लिए बहुत सारा इंतज़ार किया है गाइज। देखिए ये आपके पेशेंस को दिखा रहा है, लंबे इंतज़ार को दिखा रहा है कि आपने ना अकेले आपने गिव अप नहीं किया, आपने उम्मीद नहीं छोड़ी। आपको मन ही मन पता है कि आज का दिन बुरा सही पर एक ना एक दिन मेरा ये जो सारा सपना है वो सपना पूरा होगा। तो देखिए आपकी ज़िंदगी में ये बदलाव आ रहा है गाइज। आपने जो जो मन में चाहा है, जो जो आपने सोचा है, भाग्य आपको वो दे रहा है और आपको एक ऐसा रास्ता चुनना होगा, आप उस रास्ते पर चलकर अपने सारे सपनों को पूरा कर रहे हो। ऊपर वाला आप पर बहुत ज़्यादा मेहरबान है गाइज और आपका डिवाइन टाइमिंग आ रहा है। पाइल नंबर वन, आपने अगर प्यार खोया है, आपने अगर परिवार खोया है, आपने अगर किसी से अपना भरोसा खोया है गाइज, तो वो सारी चीज़ें आपको हासिल हो रही है बहुत तेज़ी, मतलब वक्त नहीं लगेगा गाइज। देखिए नाइट ऑफ सोर्ड्स आया है और चैरिट आया है, इससे भी इंपॉर्टेंट एनर्जी ये है, जब हम एक्शन की बात करते हैं तो नाइट ऑफ सोर्ड्स से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैरिट की एनर्जी होती है, क्योंकि ये मेजर अरकाना से आता है ये कार्ड। अब देखिए यहाँ पर आपको जितना भी इंतजार करना पड़ा या करवाया गया गाइज, अब इंतजार खत्म हो रहा है, समझ रहे हो। मेन आज आपकी रीडिंग का जो मेन फोकस पॉइंट ही ये है कि आपका समय आया है इन बुरे दिन से निकलने का, इन बुरे अनुभव से निकलने का, इन बुरे तकलीफ और दर्द से निकलने का आपका समय खत्म हो चुका है और आपका भाग्य बदल रहा है। जी हाँ, आपका क्या बदल रहा है जिंदगी में? आपका भाग्य बदल रहा है जो अब तक बुरा चल रहा था, और आपकी तरफ बहुत सारी चीजें जो है तेजी के साथ आगे बढ़ रही है, जिसे आप पाना चाहते थे, जिसके लिए आप रुके हुए हो। कुछ सपने हैं आपके जो आप पूरा नहीं कर पाए हो, वो सपने ही आपकी तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं और उन सपनों को मैं साकार होता हुआ देख रही हूँ, चाहे आपने किसी भी चीज का सपना यहाँ पर क्यों ना देखा हो। समझ गए गाइज। स्ट्रेंथ का कार्ड यहाँ पर आया है।
ये कार्ड भी आपके हिम्मत को दिखा रहा है कि आपने कभी हिम्मत लाइफ में हारी नहीं है। और एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आज की रीडिंग में ये है गाइस कि एंजल आपको सपोर्ट कर रही है, ऊपर वाले ने जो है आपको यहाँ पर हिम्मत दी है। आपने कभी भी हर एक परिस्थिति में, चाहे वो फैमिली को लेकर इश्यूज हो, रिलेशनशिप को लेकर इश्यूज हो, आपने कभी भी गाइस गिव अप नहीं किया है जिंदगी में, आपने डट कर सामना किया है। और ऊपर वाला देखिए, यहाँ पर भी आप शेर पर रूल कर रहे हो, यहाँ पर भी आप शेर पर रूल कर रहे हो, यानी कि आप इतने स्ट्रांग पोजीशन पर हो। अब जो है आपको अपना ये करेज दिखाने का वक्त आ चुका है गाइज, आपको ये हिम्मत दिखाने का वक्त आ चुका है। आपको कोई नहीं गिरा सकता, आपको कोई डरा नहीं सकता, आपसे कुछ कोई छीन नहीं सकता, क्योंकि ऊपर वाले ने ही अब आपकी तकदीर में वो सारी खुशियाँ लिखी है जो अभी तक आपको मिल नहीं पा रही थी गाइज, और जिसका इंतजार आपने बहुत लंबे समय तक किया है। इस स्टक एनर्जी से भी आप निकल रहे हो, समझ गए गाइज। अब आपको आज़ादी मिल रही है। ये जो भाग्य आपका बदल रहा है ये आपको फ्रीडम दे रहा है। इस दर्द से, इस बोझ से, इस तकलीफ से, इस रुकी हुई जिंदगी से आपको मुक्ति मिल रही है, आज़ादी मिल रही है और आप जो है खुलकर अपनी ज़िंदगी जीते हुए, आगे बढ़ते हुए और सफलता पाते हुए नजर आए हो गाइज। यानी कि किस्मत आपके फेवर में है, किस्मत का पलड़ा इस बार जो है आपके ही हक में होता हुआ नजर आया है, क्योंकि वर्ल्ड ने बताया है कि आप सक्सेसफुल हो रहे हो, आपका समय बदल रहा है, आप कुछ चीज़ें जो है स्टार्ट हो रही है, बिगनिंग हो रही है। और ये भी मुझे लग रहा है कि आप में से कुछ लोग बाहर की भी सैर करते हुए नजर आए हो, आप ट्रैवल भी करते आए नजर आए हो, आप देश विदेश भी घूमते हुए नजर आए हो, यानी कि खुशहाल जिंदगी आपकी यहाँ पर बनती हुई नजर आई है गाइज। समझ गए? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आप सभी को बहुत सारा सक्सेस मिले, क्योंकि मुझे यहाँ पर सक्सेस ही नजर आ रहा है, हर चीज में सक्सेस नजर आया है जो आप पाने की चाहत रख रहे हो, है ना। तो इस बात से मत घबराना कि अब तक तो कुछ अच्छा हुआ नहीं, अब क्या अच्छा होगा, अभी अच्छा होगा गाइज। अभी जो है आने वाला समय ही जो है आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत खूबसूरत है। और नंबर एट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट आज की रीडिंग में नजर आया है, पाइल नंबर वन। तो गाइज इतना कहते हुए मैं रीडिंग को अब कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. तो जिन्होंने भी pile number two A F D M V O C L G Q T R और वाई यानी कि पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है गाइज, चलिए देखते हैं कि आपके जीवन में क्या बदलने वाला है, कौन से बदलाव आपकी लाइफ में होने वाले हैं, है ना। क्या आप कर्मा के चक्कर में पड़ गए हो, साइकिल के चक्कर में पड़ गए हो, क्या आपको लग रहा है कि आपका भाग्य बदल ही नहीं रहा, आपकी ज़िंदगी में कुछ अच्छा हो ही नहीं रहा, लाख कोशिश कर लो, है ना, सब कोशिश करके देख लिया, अच्छा बनकर देख लिया, बुरा बनकर देख लिया, है ना, फिर भी जो है भाग्य नहीं बदल रहा, कुछ अच्छा नहीं हो रहा ज़िंदगी में। अगर आपको ऐसा लगता है तो देखते हैं गाइस कि आने वाले वक्त में आखिर आपकी ज़िंदगी में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो बदलने के प्रोसेस में है, है ना, क्या मिलने वाला है आपको। सबसे पहले मैं चार कार्ड्स यहाँ से इस डेक से निकालने वाली हूँ गाइस। <clears throat> Going with the flow, wow. अस्तित्व, एग्जिस्टेंस। देख लीजिए गाइस क्या निकल कर आया है, आपको क्या मिलने वाला है, आपके, आपके भाग्य में अब क्या लिखा है। ओ my God guys, abundance, wow, oh my God, abundance, superb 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 comparison. Okay, क्या खूबसूरत ब्लेसिंग भेजी है ऊपर वाले ने गाइस। क्या बदलने वाला है, तो तकदीर ही बदलने वाली है। अबंडेंस, दर्द का दिन गया गाइस, दर्द और तकलीफ का दिन अब ज़्यादा नहीं है गाइस, ठीक है। आपने ना बहुत ज़िंदगी में हर परिस्थितियाँ, परिस्थितियों का आपने सामना किया है, मैं देख पा रही हूँ। गोइंग विद द फ्लो यहाँ पर आया है। बताऊंगी मैं आपको इन सारे कार्ड्स का मतलब बताऊंगी। पहले टैरोट से भी हम कार्ड्स निकाल लिए, उसके बाद नंबर वन और नंबर फाइव आज की रीडिंग में इंपॉर्टेंट नजर आया है गाइस। जितना भी बर्दाश्त किया है ना गाइस आपने आज तक, है ना, उन सारी चीजों का हिसाब किताब यहाँ पर बराबर होने वाला है। फल मिलने वाला है आपको गाइस, फल जो बर्दाश्त आपने आज तक किया है, है ना, खाली नहीं जाने वाला। जो आपने सहा है ना वो अब बेकार नहीं जाने वाला। ईश्वर ने देख लिया है कि अब आपको कुछ खुशियाँ भेजनी है, आपकी ज़िंदगी से दर्द को हटाना है गाइस। अबंडेंस मिला है, देख लीजिए। मैंने कहा ही था कि वो दिन गए, अब वो दिन फना हो गए गाइस। अब, अब जो है किस्मत यहाँ पर चेंज हो रही है, साइकिल यहाँ पर बदल रहा है, आपका भाग्य टर्न हो रहा है। Ace of cups, knight of pentacles, देख लीजिए आप, आपकी जिंदगी को देख लीजिए guys. Five of swords, temperance, oh my god, seven of swords, King of Pentacles, King of Cups, Page of Swords, एक और चाहिए गाइस, <clears throat> Ten of Swords. Bottom से क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। तो चलिए गाइस, अब आपकी रीडिंग करते हैं स्टार्ट और, अ, बताते हैं कि आपकी ज़िंदगी में आखिर, अ, चल क्या रहा है, परेशानियां क्या है, कौन सी चीज़ है जिसे आप बदलना चाहते हो। अगर ईश्वर आपको एक मौका दे कि तुम्हारी ज़िंदगी में मैं कुछ बदल, बदला, बदलना चाहता हूँ, तो शायद, अ, आप बहुत सारी चीज़ें हैं जिसे आप बदलना चाह, चाहोगे, क्योंकि मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है आपकी ज़िंदगी बहुत मुश्किलों से भरी हुई है, बहुत प्रॉब्लमेटिक लाइफ जिया है आपने। ज़िंदगी में मुझे आपके सुकून नज़र नहीं आ रहा, मुझे सिर्फ तकलीफ़ें नज़र आ रही है, सिर्फ धोखा नज़र आ रहा है, ठहराव नज़र आ रहा है। आपकी ज़िंदगी में मुझे जो है इंतज़ार नज़र आ रहा है। यहाँ तक कि पाइल नंबर टू मैं क्या कहूँ कि मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हो ना जिसके मन में ये सवाल है कि मेरा जन्म क्यों हुआ, आखिर मेरी पैदाइश हुई क्यों, मेरा अस्तित्व क्या है। देखिए एग्जिस्टेंस का कार्ड यहाँ पर आया है जो ऊपर वाले ने आपके लिए भेजा है। ऊपर वाला ये देख रहा है ऊपर बैठ करना कि आपने अपने आप को ही गुम कर दिया है, आपने, आप अपने आप को इस धरती पर मानते ही नहीं कि ऐसी ज़िंदगी जीने का क्या फ़ायदा भाई, ऐसा दर्द और तकलीफ़ का ज़िंदगी जीकर क्या फ़ायदा, मेरी किसी को कदर नहीं है, मेरी किसी को वैल्यू नहीं है, क्या मैं इस, मैं इस धरती पर हूँ, क्या मैं लोगों के बीच हूँ, क्योंकि मेरी तो कोई सुध-बुध नहीं ले रहा, मेरा, मेरी तो कोई कदर नहीं कर रहा, मैं गुमनाम। जी हाँ, एग्जिस्टेंस जब रीडिंग में आता है तो ये साफ पता चलता है कि आप एक गुमनामी के अंधेरे में अपनी ज़िंदगी को जी रहे हो, जहाँ पर भूलते चले जा रहे हो आप, मतलब पूरी दुनिया के बीच में ना आपको लगता है कि आप सिंगल हो, आपका साथ कोई नहीं देता, आपको समझता कोई नहीं, आपको अंडरस्टैंड कोई नहीं करता, आपको वैल्यू कोई नहीं देता, आपको रिस्पेक्ट कोई नहीं देता, सम्मान कोई नहीं, नहीं देता, तो ऐसी ज़िंदगी का आखिर फ़ायदा क्या है। जी हाँ, यही है आपके दिमाग में। कभी-कभी आप अपने आप से ये सवाल कर रहे हो कि ऐसी ज़िंदगी का आखिर फ़ायदा क्या है, मकसद क्या है, मेरी ज़िंदगी का लाइफ पर्पस क्या है, मुझे क्या करना चाहिए, मेरा जन्म किस लिए हुआ है, क्या धोखा खाने के लिए हुआ है, क्या लड़ाइयों के लिए हुआ है, क्या मुझे हमेशा अपनी आइडेंटिटी को प्रूव करने की ज़रूरत है, है ना। तो इस तरीके के सवालों में जो है आप अपने अपने आप को, अपने अस्तित्व को ढूंढते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो गाइज। भुला चुके हो आप अपने आप को टोटली, आपने भु-, आपने अपने आप को खो दिया है।
और यहाँ पर गोइंग विद द फ्लो का जो कार्ड आया है ना, ये ये एनर्जी बता रहा है कि आपने अपनी ज़िंदगी में अब समझौता करना स्टार्ट कर दिया है। समझौता कि चलो जो होगा होगा, जैसे आंधी आए आंधी से लड़ेंगे, तूफान आए तूफान से लड़ेंगे, कोई गिरा दे तो गिरे गिरे ही पड़े रहेंगे, कोई उठा दे तो उठा उठ, उठ जाएंगे। मतलब जिंदगी जैसा आपको थप्पड़ मार रही है, आप बस उस थप्पड़ के चपेटों को जो है सहते चले जा रहे हो, जो जो मिल रहा है उसे एक्सेप्ट कर रहे हो। यानी कि आप में अब you know प्रतिकार करने की क्षमता नहीं है, लड़ने की क्षमता नहीं है। जो जो मिल रहा है उसे एक्सेप्ट करते जा रहे हो, क्योंकि आपको लगता है कि आपके पास इसके अलावा और कोई चारा है ही नहीं, आगे बढ़ने का आपको कोई चारा दिख ही नहीं रहा, आपको समझ में ही नहीं आ रहा है ना। तो आपने समझौते में जो है अपनी ज़िंदगी अभी यहाँ पर आप जीते हुए मुझे नजर आ रहे हो। दूसरी एनर्जी देखिए कंपैरिजन की आई है, दूसरों की ज़िंदगी देख देख कर ना अपने मन को जला रहे हो आप। कंपैरिजन यानी कि हर चीज़ से, हर हर दूसरे या तीसरे चीज़ से या शख्स से जो है आप अपनी ज़िंदगी को कंपेयर करते हो कि उसकी ज़िंदगी ऐसी क्यों, मेरी ऐसी क्यों नहीं, मेरी मेहनत में कमी क्या रह गई, कुछ लोगों को बिना कुछ किए ही सब कुछ मिल रहा है, मुझे ही जो है थप्पड़ क्यों मिल रहे हैं, मुझे ही ज़िंदगी में सबक क्यों मिल रहे हैं, मेरी ही ज़िंदगी में तूफ़ान क्यों आ रहे हैं, उनकी ज़िंदगी इतनी इतनी सुलझी हुई कैसी है, उनकी ज़िंदगी में ऐसी खुशियाँ कैसे है, मेरे में आखिर क्या कमी है जो उन लोगों में है वो मुझ में क्यों नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपको ना बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर तड़पाती हुई नज़र आती है गाइज। मैं आपको देख पा रही हूँ एक तड़प में, एक तड़पन में जो है मुझे आपकी लाइफ नज़र आ रही है। ऐसा है आपका ज़िंदगी। अब यहाँ पर तो मैं आना, इधर तो मैंने नज़रें घुमाई भी नहीं है अभी गाइज। इन तीनों कार्ड ने आपकी ज़िंदगी का पूरा का पूरा चिट्ठा जो है ना वो मेरे सामने लाकर खोल कर रख दिया है कि कैसी बेबसी है कि मजबूर हो, हुए पड़े हो आप, है ना। सब कुछ जो है, सब कुछ जो भी दिया जा रहा है ना आपको, ठोकरें, <clears throat> दर्द, बेवफाइयाँ, वो सारी चीज़ें आप आपने ना हंसते हुए मुस्कुराते हुए आपने एक्सेप्ट कर लिया है अपनी ज़िंदगी को कि मेरी ज़िंदगी ऐसी ही है भाई, मुझे अब एक्सेप्ट करना ही होगा। तो आपने एक्सेप्ट किया है, ऐसी चीज़ें नज़र आती है। आप चलिए देखते हैं और क्या क्या हुआ है आपकी ज़िंदगी में। अब क्या हुआ है गाइस, क्या बताऊं मैं, देख लीजिए ये कार्ड आया है सेवन ऑफ सोर्ड्स। और आप जानते हो ना कि जब ये कार्ड रीडिंग में आता है तो ये साफ-साफ नज़र आता है कि आखिर आप इतना ज़्यादा उदास क्यों हो, आखिर आपने ज़िंदगी में ना आप सब कुछ हार, आपको लगता है कि आपने सब कुछ हार दिया है, खो दिया है, ऐसा क्यों हुआ है, आप इतना कमज़ोर कैसे अपने आप को महसूस कर रहे हो, उसके पीछे कुछ वजह होती है। इंसान ऐसे ही कमज़ोर नहीं पड़ता है गाइस। बहुत सारे धोखे, देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स आपके अपनों ने, आपके पसंदीदा लोगों ने, चाहे वो एक इंसान हो, चाहे बहुत सारे इंसान हो, चाहे वो आपके दोस्त हो, चाहे रिश्तेदार हो, चाहे आपका प्यार हो, चाहे आपका परिवार हो, मुझे नहीं लगता कि आपको जो है धोखे से आप धोखे से आप वंचित रहे हो। यानी कि धोखा आपने ज़िंदगी में इतना पाया है ना कि आज मुझे लगता है कि आप तो मतलब इंसान की शक्ल देखते ही ना आप जो है डर जाते हो, मतलब इतना डर आपके मन में जो है पैदा हो गया है, विश्वास की कमी। आप किसी भी रिश्ते पर, किसी भी इंसान पर, किसी भी चीज़ पर आप ना आप जो है फूक फूक कर कदम रखना, आप रखने की ज़रूरत है आपको। ऐसा महसूस होता है कि अब भरोसा करे तो किस पर करे भाई, सारों ने तो आकर मेरी जो है सारी सारी खुशियाँ उजाड़ दी है, मेरी ज़िंदगी से सब कुछ खो दिया है मैंने। कोई भी एक ऐसा शख्स आपको शायद नहीं मिला है जिसने आपके भरोसे को नहीं तोड़ा है गाइस। बहुत बार जो है आपके पीठ पीछे वार हुआ है। देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स, मतलब क्या कहूँ गाइस, कैसी एनर्जी आई है आपकी। देखिए हर वो रिश्ता, हर वो शख्स, हर वो इंसान, हर वो सिचुएशन ना आपके साथ कोई नहीं था। हम हर, हर रिश्ते ने आपको पीछे से मारा है, हर रिश्ते ने आपको धोखा दिया है, हर रिश्ते ने आपको आज ऐसा बनाकर छोड़ दिया है ना कि आप तो आ, कुछ करने के लायक ही मुझे नज़र नहीं आते कि चलो खड़े हो जाए भाई, चलो ज़िंदगी जी ले भाई, चलो अच्छा कुछ कर ले भाई, है ना, चलो किसी पर भरोसा कर ले भाई। कैसे नहीं, आप किसी पर भी भरोसा नहीं कर पा रहे, आप तो खुद पर ही भरोसा घुमा कर बैठे हुए हो। इतना ज़्यादा आपके पीछे से आपको मारा गया है, इतना पीछे से आपको वार किया गया है, हर चीज़ से आपको अब नफरत हो गई है, हर चीज़ से, हर इंसान से, हर रिश्ते से आपको अब नफरत हो गई है और आपने जो है अपनी ज़िंदगी जीना ही छोड़ दिया है। आपको लगता है कि मैंने कहा ना कि मेरा अस्तित्व क्या है, यहाँ पर भी देखो वही एनर्जी कि मेरा आखिर अस्तित्व क्या है, ज़िंदगी जी कर फ़ायदा क्या है। एंडिंग आपकी, आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें खोई है, बहुत सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में ख़त्म हुई है, आपने गुमाई है guys. Pile number two, if I am not wrong, अगर मैं गलत नहीं हूँ ना, आपने बहुत अपनी मनपसंद चीज़ें, अपने मनपसंद लोग, मनपसंद रिश्ता, भरोसा, वो सारा चीज़ एंड हो गया है। आप होपलेस कंडीशन में मुझे नज़र आ रहे हो, उम्मीद कहीं पर भी आप किसी के साथ भी नहीं करते हो आजकल। विश्वास तो, ट्रस्ट की तो बात ही छोड़ो। अब दूसरी एनर्जी देखते हैं, टेम्परेंस की एनर्जी आई है। अब ये टेम्परेंस की एनर्जी बता रही है कि मन के अंदर कितना दर्द है और उस दर्द ने आपको बीमार भी कर रखा है। पेन, हैवी पेन फील करते हो, मन के अंदर इतना पेन फील करते हो ना आप, इतना दर्द फील करते हो और आप जो है उस दर्द में मतलब डूब ही जाते हो, निकल ही नहीं पा रहे हो गाइस। उस हीलिंग, अपने आप को हील नहीं कर पा रहे हो। ऐसा नहीं है कि आपने भूलने की कोशिश नहीं की, ऐसा नहीं है आपने छोड़ने की कोशिश नहीं की, ऐसा नहीं है कि आपने you know let go करने की कोशिश नहीं की। आपने तमाम हथकंडे अपना लिए है ना इस दर्द से निकलने की, पर ये दर्द कमबख्त जो है आपके जिगर से, आपके मन से, आपके दिमाग से निकलता ही नहीं है गाइज। बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल इंसान हो आप, बहुत ऊपर वाले पर भरोसा करने वाले, लोगों का भला चाहने वाले, लोगों के लिए काइंड हार्टेड हो। आपका दिल बहुत नाजुक है, दिल बहुत सॉफ्ट है और इसी वजह से भी जो है आपने बार बार धक्का खाया है ज़िंदगी में। और जो अब नज़र आता है ना, वो जो है धकेल धकेल कर आपकी ज़िंदगी आप चलाते हुए नज़र आ रहे हो। खो दिया है आपने ना ज़िंदगी जीने की चाहत ही मुझे आपके अंदर नज़र नहीं आती है। पता नहीं क्यों इतना नेगेटिविटी आपकी एनर्जीज़ में है और साथ ही साथ क्यों इतना दर्द आपको ऊपर वाले ने दिया है, मैं समझ नहीं पा रही हूँ।
आपकी प्रेजेंट एनर्जी में गाइस मैं बहुत ज़्यादा दर्द महसूस कर रही हूँ। आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हुई है यहाँ पर ना, इन दर्द और धोखों ने आपको बहुत सबक सिखाया भी है। आपके साथ कोई हो ना हो गाइस, मैं इतना कह दूँ ऊपर वाला आपके साथ है, ऊपर वाला आपको हील कर रहे हैं, है ना। बीमार मत बनो, पाइल नंबर टू, बीमार मत बनो प्लीज़। ये ज़िंदगी का एक सफ़र है गाइस, यहाँ पर ऐसी चीज़ें होती रहती है, है ना। लोग बेवफा निकलते हैं, लोग दर्द देते हैं, धोखेबाज होते हैं लोग, भरोसे को तोड़ा जाता है। ये सारा एक समय है जो निकल जाएगा, ठीक है। तो इसकी वजह से अपने आप को बीमार करने की ज़रूरत नहीं है गाइस। ऊपर वाले पर आप भरोसा कर रहे हो, ऊपर वाले से पर हमेशा भरोसा रखो, क्योंकि देखिए ऊपर वाला आपकी ज़िंदगी को आप बदल रहे हैं। इस दर्द से, इस तकलीफ से, इस मासूम ये जो you know ये मायूसी जो आपकी ज़िंदगी में अभी घर कर कर बैठी हुई है ना, इससे आपको निकाल रहे हैं ऊपर वाला। क्यों निकाल रहे हैं? क्योंकि वो समय देखिए, वो समय, इसे हम डिवाइन टाइमिंग कहते हैं, वर्ल्ड का कार्ड। ये डिवाइन टाइमिंग आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहा है गाइज। जो चीज़ें आपको लगता है कि आपने खो दी है, जो चीज़ें आपको लगता है कि अब आपको नहीं मिल पाएगी, जहाँ पर आप उम्मीद छोड़ चुके हो, वही चीज़ जो है अब यहाँ पर सही वक्त पर आपको दी जा रही है, बिकॉज कर्मा इज चेंजिंग. आपका भाग्य बदल रहा है और वो समय आ गया है कि पॉजिटिव चीज़ें आपकी लाइफ में आए। तो क्या-क्या चीज़ें आपकी लाइफ में आने वाली है या क्या-क्या चीज़ें आपकी लाइफ में बदलने वाली है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं गाइस कि आपको आपकी ज़िंदगी में ना सबसे पहले मैं बता दूं प्यार आ रहा है। देखिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड यहाँ पर आया है। कोई एक ऐसा इंसान है जिससे आप बहुत प्यार करते हो गाइस, जिसके लिए आपके मन में बहुत इमोशंस है, आपके मन में फीलिंग्स है। आप शायद you know आपने मजबूरी में आकर कॉम्प्रोमाइज़ किया है, क्योंकि यहाँ पर गोइंग विद द फ्लो आया है जो बता रहा है कि मजबूरी की वजह से कुछ चीज़ें आपने you know छोड़ दी है, ऊपर वाले के हाथों पर आपने सरेंडर कर दी है। पर आपका मन जो मुझे यहाँ पर नजर आता है वो कप लेकर बैठा हुआ नजर आता है, कप यानी कि प्यार। आप यहाँ पर ऐसे सिंगल एनर्जी में नहीं हो। आपको लग रहा है कि आप अकेले हो, आपके आपका साथ देने वाला कोई नहीं है, पर आप अकेले कैसे हो जब मुझे यहाँ पर आप साफ-साफ किसी के लिए प्यार महसूस करते हुए और किसी के प्यार का इंतज़ार करते हुए यहाँ पर नजर आए हो। So you are not single at all, आप सिंगल नहीं हो गाइज। आपने शायद यहाँ पर जो धोखा पाया है वो प्यार की वजह से ही पाया है, क्योंकि आपके मन में प्यार के अलावा मुझे ज़्यादा चीज़ें और नज़र नहीं आ रही है। प्यार के भूखे हो आप। तो देखिए गाइज, ईश्वर जो है आपकी ज़िंदगी में प्यार भेज रहा है। सबसे पहले बदलाव जो है आपके मन में जो प्यार है वो प्यार अब आप जो है रियल लाइफ में पाते हुए, रियल लाइफ में महसूस करते हुए प्यार लेकर कोई आपकी ज़िंदगी में वापस आता हुआ नजर आया है। सिर्फ इस कार्ड के बेसिस पर नहीं कह रही, यहाँ पर देखिए गाइस एस ऑफ कप्स आया है, फिर से प्यार।
फिर से जो है कोई प्यार लेकर आपकी ज़िंदगी में आ रहा है और आप जो है जो ज़िंदगी जीना छोड़ चुके हो, अब आप जो है ज़िंदगी जीते हुए मुझे नज़र आए हो, आप हील होते हुए मुझे नज़र आए हो। ये प्यार आपकी ज़िंदगी से, आपके मन से ये दर्द को बेदखल कर रहा है गाइस। पाइल नंबर टू, आपने अभी जितना भी सहा है ना, कुछ भी सहा है, ये इंसान जो है आपकी ज़िंदगी में आकर आपको, आपकी ज़िंदगी में एक दवा की तरह काम करने वाला है, आपकी ज़िंदगी को प्यार से भरने वाला है गाइस। ये इंसान जो है आपको प्रोटेक्ट करने वाला है, ये इंसान जो है आपको रिस्पेक्ट देने वाला है, ये इंसान आपको अपनी रुकी हुई ज़िंदगी से, क्योंकि आप रुके हुए भी हो गाइस, आपको आगे लेकर जा रहा है, ठीक है। एबंडेंस आ रहा है गाइस। देखिए यहाँ पर सिर्फ प्यार का मामला नहीं है, ऊपर वाले ने आपको जो है अब एबंडेंस भेजनी है। एबंडेंस का मतलब क्या होता है? जो चीज एक सुख वाली जिंदगी, संपन्न जिंदगी, जहां पर किसी चीज की कमी नहीं है, ना पैसे रुपए की कमी, ना रिलेशनशिप की कमी, ना फ्यूचर, अ, फ्यूचर की कमी, ना यहाँ पर दोस्तों की कमी, ना रिस्पेक्ट की कमी, हर चीज में सक्सेस का नाम होता है अबंडेंस, यानी कि ऊपर वाले की मेहरबानी। जिस चीज पर आपने उंगली रखी वो चीज आपकी होनी है। क्यों होनी है? क्योंकि गाइज आपने बहुत बुरा वक्त देख लिया है, आपने बहुत इंतजार कर लिया है, आपने बहुत सेक्रीफाइस कर लिया है, आपने बहुत जिंदगी को ना जी कर देख लिया है और बुरा वक्त आपने देख लिया है, यानी कि आपका ये वक्त खत्म, आपका ये बुरा वक्त खत्म गाइज। यहाँ पर वर्ल्ड का कार्ड आया है। Everything is changing in your life. सिर्फ यहाँ पर प्यार का मामला नहीं है गाइज। अबंडेंस या अबंडेंस का मतलब होता है जो चीज़ आपकी लाइफ में कमी है, जिस चीज़ की कमी आप महसूस कर रहे हो उसे आप पाना चाहते हो, तो वो सारा चीज़ आपको दिया जा रहा है। You know, जैसे कि इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, उसी तरीके से सात तरीके की ब्लेसिंग्स आपकी लाइफ में आ रही है। वो सारी खुशियाँ आपको मिल रही है जिसकी तलाश आप कर रहे हो और जिसका इंतज़ार आप कर रहे हो। देखिए यहाँ पर आपका इंतज़ार नजर आता है, आप लाइफ में कहीं नहीं बढ़ पा रहे हो, बढ़ने की कोशिश करते हो, आपको गिरा दिया जाता है, आपको जो है झुका दिया जाता है, आपको आपके साथ <clears throat> लोग अन्याय कर जाते हैं। आपको कभी भी कहीं पर भी, चाहे वो किसी भी सिचुएशन में हो, रिश्ते में हो, कामयाबी की जगह पर हो, है ना, वर्क प्लेस पर हो, कैरियर पर हो, आपको हमेशा इंसल्ट ही किया गया है गाइज, आपको हमेशा इंसल्ट ही दिया गया है, आपको कभी जीतने नहीं दिया गया है। तो अब जीत की बारी आपकी है ना। आपको, आप बहुत ओवर थिंकिंग करने वाले लोग हो, आप छोटी-छोटी बातों पर ना आप हर्ट हो जाते हो, छोटी-छोटी चीज़ों, चीज़ जो है आपका दिल दुखा जाती है, छोटी-छोटी चीज़ें आपकी आंखों पे आंसू लेकर आ जाती है, क्योंकि आपका दिल कैसा है ये भी देख लो गाइस, आपका दिल कैसा है। आपने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, आपने कभी किसी को, किसी के लिए आपने बद्दुआएं नहीं दी है, आपने तो हमेशा है ना अपने आप को खोकर, देखिए अपने आप को खोकर आपने लोगों के लिए किया है ताकि लोग आपको प्यार दे सके, ताकि लोगों का साथ आपको मिल सके, पर आपको कभी मिला नहीं है गाइस।
आपके लाइफ में सिर्फ प्यार नहीं आ रहा गाइज। मैंने कहा ना कि जैसे कि इंद्रधनुष के सात रंग होते हैं, वैसे ही देखिए कैरियर में भी आपको बहुत ब्यूटीफुल, अ, जो है आपको ब्लेसिंग्स मिल रही है, आप संपन्न हो रहे हो गाइज। देखिए nine king, king of pentacles, queen of pentacles, यहाँ पर म्यू, यहाँ पर जो है डिवाइन कनेक्शन भी आया है, डिवाइन कनेक्शन भी आया है। आप अपने सोलमेट के साथ आपकी मैरिज भी हो रही है। देखिए यहाँ पर ये भी एनर्जी निकल कर आई है, किंग और क्वीन। आप जिसे प्यार करते हो उसे भी जो है आपकी ज़िंदगी में भेजा जा रहा है। बदलाव यहाँ पर यह है कि आप उसी इंसान से आप अपनी उसी इंसान के साथ आप अपनी ज़िंदगी बिता रहे हो जिसको आप अपना सोलमेट मानते हो, और उस इंसान के साथ आप एक सक्सेसफुल लाइफ बिता रहे हो। पैसे रुपए की तंगी भूल जाओ, भूल जाओ। अगर अभी आप पैसे रुपए से भी अगर आप अपने आप को तंग महसूस कर रहे हो ना, तो भूल जाओ गाइस, क्योंकि ये दिन भी बदलने वाला है। प्यार, पैसा, सक्सेस, ये तीनों ही चीज़ गाइस ऊपर वाला आपको दे रहा है, और ये चीज़ें हैं जो अब आपको बिल्कुल ये सोचने पर मजबूर कर देगी। जी हाँ, क्योंकि आपने अब तक ना सिर्फ दर्द तकलीफें ही देखी है अपनी ज़िंदगी में, आपने आपकी ज़िंदगी में आपने खुशियाँ देखी ही नहीं है, चाहे वो इस पैसे रुपए की वजह से हो, चाहे वो परिवार की वजह से हो, चाहे वो दोस्तों की वजह से हो, है ना, चाहे वो प्यार की वजह से हो, आपकी ज़िंदगी मुझे तंगी ही तंगी में नजर आई है। और इसी वजह से आपने गिव अप कर दिया, इसी वजह से आपने यू नो आप सोचना छोड़ दिया। आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता, पर आपको बहुत गलत लगता है गाइस, क्योंकि यहाँ पर आपकी ज़िंदगी में हर तरीके से खुशियाँ आ रही है, हर तरीके से खुशियाँ आ रही है, और आपकी ये रुकी हुई ज़िंदगी अब आगे बढ़ती हुई नजर आई है गाइस। मैं आपसे एक बात कहूँगी गाइस, देखिए यहाँ पर पेज ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड आया है। ये कार्ड बता रहा है कि आप चीज़ों को ना प्लीज़ थोड़ा मैच्योर होकर देखना शुरू करो, ठीक है। आपके अंदर फिर भी मुझे एक बचपना ही नज़र आ रहा है, शायद बचपने की वजह से यू नो आप जल्दी से लोगों पर भरोसा कर, कर जाते हो, और ऊपर से आपकी एनर्जी ऐसी निकल कर आई है कि आप दिलदार इंसान हो, काइंड हार्टेड हो, दूसरों की तकलीफ नहीं देख सकते, दूसरों की मदद के लिए पहुंच जाते हो, और यही मदद जो है आपको भारी पड़ जाती है। तो अपने एटीट्यूड और अपने बिहेवियर में भी थोड़ा सा बदलाव आपको लेकर आने की ज़रूरत है। ईजी गोइंग मत बनो, किसी के हाथ का खिलौना आप मत बनो गाइस, ठीक है। आने वाला वक्त जो है आपकी ज़िंदगी में बदलाव ला रहा है, प्यार ला रहा है, खुशियाँ ला रहा है, सक्सेस लेकर आ रहा है, सक्सेस की तरफ आप बढ़ रहे हो। ये सारी चीज़ें अभी तक इसलिए हो रही थी क्योंकि आपका ये समय खराब था, ठीक है। आपके पन्नों में, आपके किस्मत के पन्नों में दर्द वगैरह लिखे थे जिसे आपको भुगतना था, आप भुगत चुके हो। और अब जो है ये समय इसलिए बदल रहा है क्योंकि आपने अपना कर्मा पा लिया है, आपने वो सारी तकलीफें झेल ली है, जितना आपको रिसीव करना था आपने रिसीव कर लिया है। अब आपको अपना अस्तित्व मिल रहा है, अब आपको अपनी आइडेंटिटी मिल रही है, आप क्या हो ना वो अब ऊपर वाला आपको वो पहचान दे रहा है, इस शकल में दे रहा है गाइस, अबंडेंस की शकल में दे रहा है, समझ गए।
तो गाइज इस दर्द तकलीफ से मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। हर इंसान की ज़िंदगी में ये टेन ऑफ सोर्ड्स आता है गाइज, हर इंसान की ज़िंदगी में ये फाइव ऑफ सोर्ड्स आता है, हर इंसान की ज़िंदगी में ये सेवन ऑफ सोर्ड्स भी आता है गाइज। इतना लंबा जो हमारा एज होता है, जो समय होता है, क्या आपको लगता है कि सबको अबंडेंस ही मिलती है, सबका प्यार सक्सेसफुल हो जाता है, सब पैसे रुपए से मालामाल हो जाते हैं? नहीं गाइज, हर इंसान की ज़िंदगी में ना कुछ ना कुछ चीज़ों की कमी होती है। किसी को प्यार मिलता है तो किसी को गरीबी मिलती है, है ना। प्यार के मामले में कोई सक्सेसफुल हो जाते हैं तो किसी को बहुत गरीबी देखने को मिलता है कि प्यार तो मिल गया पर घर में खाने को खाना नहीं है। किसी को सक्सेस तो मिल जाता है गाइस, किसी को प्यार नहीं मिल पाता। कहते हैं कि मेरे पास पैसे रुपए तो बहुत है पर प्यार करने वाला कोई नहीं है। किसी की प्यार हो, प्यार जिससे हम करते हैं उससे मैरिज हो जाती है पर उनके बच्चे नहीं हो पाते, तो वो कहते हैं कि हमको प्यार भी मिल गया, जिससे प्यार किया उससे मैरिज भी हो गई पर हमें बच्चे नहीं मिले। और जिनको बच्चे मिल जाते हैं वो कहते हैं कि कैसी नालायक औलाद पैदा हुई है भाई, माँ बाप को आश्रम में छोड़ाते हैं, है ना। तो इंसान ना गाइज किसी भी कंडीशन में इंसान खुश नहीं होता है। हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई कमी होती है गाइज। तो आपको भी यही सोचना है कि मेरी ज़िंदगी में भी कुछ चीज़ों की कमी है पर वो चीज़ें बदल जाएगी, सुधर जाएगी, क्योंकि वही मुझे बदलाव यहाँ पर नज़र आया है। आपका तो पूरा पूरा किस्मत ही यहाँ पर बदलता हुआ नज़र आया है। जो भी आपने झेला है ना उसका रिटर्न बैक या फिर मैं कहती हूँ पे बैक आपको मिलने वाला है। इंटरेस्ट अब आपको मिलने वाला है जो आपने झेला है यहाँ पर, जो आपने सहा है या जिसका आपने इंतज़ार किया है या जिसका अभी भी आप इंतज़ार कर रहे हो, समझ गए। तो बुरा वक्त जाता हुआ और अबंडेंस आता हुआ मुझे आपकी लाइफ में नजर आया है, जो सारी चीज़ें लेकर आ रहा है, जो चीज़ें आप पाना चाहते हो, जिसकी कमी आप महसूस करते हो और जिस पर उम्मीद आपने खो दी है। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है। प्लीज़ गाइस पॉजिटिव सोचना शुरू करो, पॉजिटिव अपने आप को बनाना शुरू करो, हील हो जाओ, बीमार मत पड़ना गाइस, ठीक है। इतना कहते हुए रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय गाइस।